दोस्तों, इस हफ्ते में 45 साल का हो गया, 45 ईयर ओल्ड। बड़ा अच्छा लग रहा है। 45, अभी कुछ साल पहले ही 40 का हुआ था और अब 45 का। वैसे कोशिश पूरी रहती है कि मैं दिखूं 40 के नीचे का ही, ताकि आप लोग सब कंफ्यूज रहें कि इनकी उम्र क्या है। पर आज इस वीडियो में मैंने बता दी सबको कि मेरी उम्र क्या है। दोस्तों, एक बहुत अच्छा फीलिंग होती है जब आपको पता है कि 11 अक्टूबर को आपका बर्थडे है और 11 अक्टूबर महानायक अमिताभ बच्चन का ही बर्थडे है, तो बड़ा अच्छा फीलिंग आता है। तो ये वीडियो क्यों रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, क्योंकि 11 अक्टूबर तो चला गया और आज है शनिवार। ये वीडियो एक्चुअली मैंने सोचा एक वीडियो रिकॉर्ड करते हैं अपने बच्चों के लिए और उनको कुछ बातें उनके साथ करते हैं, तो शायद वो बाद में कभी बड़े हो जाएंगे तो देखेंगे, उनको याद आएगा कि अरे पापा ने ये बातें की थी। ऑल्दो ये सब बातें मैं उनके साथ ऐसे भी कर लेता हूँ, बट वीडियो रिकॉर्ड करके एक अच्छा कम्युनिकेशन जाता है और मे बी ये सारी बातें बाकी लोगों के बच्चों के भी काम आ जाए, राइट। वैसे कोई मैंने तोड़ फाड़ काम नहीं किया अपने जीवन में। मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं मानता हूँ। कुछ लोग हैं जो मुझे फॉलो करते हैं सोशल मीडिया में, जिनको मेरा काम अच्छा लगता है, तो मुझे लगता है कि भाई कुछ तो होगा जो मैं कह रहा हूँ और उससे लोगों के दिमाग में कुछ बत्ती जल रही होगी, इसलिए हो सकता है कि ये बातें भी उनके लिए रेलेवेंट हो जाए। तो एक बैकग्राउंड लेके चलता हूँ कि मेरा जो जीवन है वो स्कूल टाइम में academics के अंदर में बड़ा ही बिलो एवरेज सा जीवन था। कोई बहुत ही रॉकस्टार अपने पढ़ाई लिखाई में हम लोगों ने कुछ किया नहीं और बिलो एवरेज स्टूडेंट थे। बड़ी मुश, मुश्किल से अपने आप को अबव एवरेज जोन में लेके आए। तो पहला लर्निंग मैं अपने बच्चों को ये देना चाहता हूँ कि भाई ऐसा है कि there is nothing wrong in being average in your academics. याद रखना ये बात। कभी भी कोई भी कुछ भी तरह का तुमको बोलेगा ना कि शर्मा जी का बेटा देखो वो तो टॉपर निकल गया, ऐसा कभी मैंने प्रश्न नहीं दिया, न मैं कभी दूंगा। एवरेज भी रहोगे तो भी ठीक है, because in this new world, ये जो नई दुनिया आ गई ना, जहाँ पर हर तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती है। ज़रूरी नहीं कि पढ़े लिखे लोगों को ही अपॉर्चुनिटी मिलती है। कई ऐसे एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे कि जो पढ़े लिखे नहीं हैं लेकिन उन्होंने अपने आप को प्रूफ करके दिखाया। ऑब्वियसली अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं, आप हायर एजुकेशन नहीं किए हैं, तो आपको एफर्ट ज़्यादा मानना पड़ेगा बाद में। अगर आप पढ़े लिखे होते हैं, बेटर परफॉर्मर होते हैं, तो आपका एफर्ट कम होता है, बट उतना ही बात है बस। कभी भी अपने आप पे किसी भी तरह का प्रेशर मत डालना कि मुझे तो अच्छा ही बनना है, मुझे तो टॉपर ही बनना है। नहीं दरकार है। आज मेरे भी स्कूल में जो टॉपर था और आज की डेट में मेरे बीच में कोई बहुत ज़्यादा अंतर है नहीं, ऑल्दो उसकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होती है। शायद मैंने अलग तरीके से रिस्पेक्ट गेन कर ली, उसने अलग तरीके से रिस्पेक्ट गेन कर ली। So do not ever worry about being an average performer in your class, alright, and this is valid for everyone. जो भी सुन रहे हैं प्लीज़ अपने बच्चों पे हर परफॉर्मेंस का प्रेशर कभी मत डालिए, because so we are living in a very very different world. तो इस दुनिया को पढ़े लिखे लोग चाहिए, बट ज़रूरी नहीं है कि एकेडमिक क्वालिफाइड लोग चाहिए। ध्यान रखिएगा इस बात को। दूसरा बात मैं अपने बच्चों को बताना चाहता हूँ कि एक आदत डाल दो कि एक कोई sports एक्टिविटी में अपने आप को एक्सेल कर लो। बिकॉज sports क्या करता है ना, आपको पूरी तरीके से तैयार करता है, आपको कॉम्पिटिटिव बनाता है, आपको अपने अंदर में बिलीव देता है और आपको एक एक हॉबी देता है, एक अलग तरीके का लाइफ देता है जो आपको तैयार करता है एक अलग तरीके का कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में जीने के लिए। और देखिए दुनिया कॉम्पिटिटिव तो हो ही रही है, अब हम खाली अपने दोस्तों के साथ कॉम्पीट नहीं कर रहे हैं, अब हम रोबोट्स के साथ कॉम्पीट करने वाले हैं। तो sports में, एक sports में, ओनली वन वन sports में आपको एक्सेल होना पड़ेगा। कुछ भी पकड़ लीजिए, जैसे मैंने स्विमिंग पकड़ा था and I am reasonably good swimmer. तो उसके अलावा उसके उससे फ़ायदा क्या होता है, एक sports में आप अच्छे होते हैं ना तो वो दूसरे तीसरे चौथे sports में भी आप अच्छे होने लग जाते हैं। जैसे मैं स्विमिंग में बहुत अच्छा था तो आप क्रिकेट भी अच्छा करने लगे, बैडमिंटन भी अच्छा खेलता हूँ, सब कुछ अच्छा खेलता हूँ, बेस्ट नहीं हूँ बट कंपटीशन डेफिनेटली लोगों को दे देता हूँ। तो एक sports में तुमको अच्छा होना ही है। तीसरी बात, कोई भी एक गुरु तुम्हारी लाइफ में होना चाहिए। कोई भी एक गुरु का बहुत बड़ा रोल है और गुरु भी इवॉल्व होते हैं। ऐसी बात नहीं कि आप एक गुरु किसी को बना लिए। जैसे स्कूल में हो सकता है कि आप अपने टीचर को गुरु बना लिए और उनका गाइडेंस, उनसे बात करना, उनसे नर्चरिंग कराना, ये चलता रहेगा। बट लाइफ में जब हम दूसरे पेडिस्ट्री में पहुंचते हैं तो वहाँ कोई और गुरु मिल जाता है, चाहे आपके ऑफिस में गुरु हो सकता है, चाहे कोई आध्यात्मिक गुरु हो सकता है, but definitely definitely at any point of time आपकी लाइफ में कोई एक गुरु होना चाहिए जिससे आप सोलेस ले सकते हैं। मेरे जीवन में कांस्टेंट इवोल्यूशन चलता है, हर तीन साल, चार साल, पाँच साल में एक गुरु आते हैं, मुझे मेरे लाइफ को स्टेप अप करते हैं, फिर शायद वो मुझे वहाँ छोड़ देते हैं, बिकॉज एक रॉकेट लॉन्चर होता है ना, रॉकेट लॉन्च करने के बाद वो मूव ऑन कर जाता है, राइट। तो गुरु आए, लॉन्च किया, फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेज में नए गुरु मिले। तो ऐसे करके मैंने अपने जीवन में हमेशा अपने साथ एक गुरु रखा है। तो आपको भी, हेलो बच्चों, आपको भी अपने साथ में एक गुरु एनी टाइम रखना ही है, राइट। चौथा पॉइंट, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट अडॉप्ट कर लीजिए, कोई भी एक। आजकल तो इतने सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हो गए, ऑनलाइन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स भी बहुत हो गए, तबला, पियानो, गिटार। गिटार तो बहुत ही ईजी, वैसे इजी नहीं है बट हाँ सीखोगे तो इजी हो जाएगा, या सिंथेसाइजर, कुछ भी। एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आपको क्या करता है, जब आपके लाइफ में एक बैड फेस चल रहा है, तकलीफ है, या जब आप स्ट्रेस में होते हैं, जो कि हम emotionally definitely we are getting weaker day by day, तो वहाँ पर हमको एक music जो है ना वो अपलिफ्ट कर देता है। And playing an instrument on yourself is definitely something which gives you a different kind of a high in your life. तो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी सीखना है तुम लोग को, कौन सा सीख रहे हो? हाँ, इस वीडियो में कमेंट में लिखो कौन सा। और you know age is no bar. In fact मैं भी अभी सोच रहा हूँ कि बहुत टाइम पहले मैंने हारमोनियम सीखा था हमारे सर जी से, टाइम काफ़ी हो गए, तो मैं इस बर्थडे में ना मैंने कुछ कुछ बातें अपने लिए मेंशन की है कि अब मैं अलग जोन में जाना चाहता हूँ, अब मैं थोड़ा सा एक अपने रीडिस्कवरी मोड पे जाना चाहता हूँ, ताकि ये जो लाइफ के इतने हसल्स चारों तरफ मैंने अपने क्रिएट कर रखे हैं ना, इनको मैं थोड़ा सा डाइल्यूट करके I want to get into a better life, better lifestyle, more spiritual, more open minded, ताकि मैं होलिस्टिक लाइफ अब जी सकूँ। I don't want to be that the same thing which I used to do for last twenty years. Definitely एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखना मेरा भी एक uh, एक अभी ऑब्जेक्टिव हो गया है। So I figure out and I inform you which instrument I am buying. But hey kids, आप तो अपना तैयारी कर ही रखे होंगे नहीं? अच्छा, मैं ना आजकल गीता की क्लासेस कर रहा हूँ। गीता गीता जानते हो ना, गीता जी, उनकी क्लासेस कर रहा हूँ। तो बहुत ही ज़बरदस्त, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि it's a life transformation, it's a life changing. And मुझे लग रहा है कि मैं पहले क्यों नहीं किया, मैंने बहुत पहले चालू कर लेना चाहिए था। तो इसी से एडवाइस मैं आपको देना चाहता हूँ, पाँचवीं नंबर एडवाइस है कि कोई भी एक रिलीजियस बुक को अडॉप्ट कर लो, कोई भी एक, चाहे वो वैदिक हो सकता है, चाहे वो रिलीजियस स्पिरिचुअल हो, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैंने अभी गीता को पकड़ रखा है ना, I am trying to decode, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, इतना ईजी नहीं है उसको पूरी तरीके से समझना, but I am I am still trying to learn and figure out. Maybe चार पाँच साल में I will be able to create a good expertise around that that amazing literature. तो आप अपने जीवन में भी किसी भी एक रिलीजियस बुक, किसी भी रिलीजन को आप बिलोंग करते होंगे, और वो आपके पास हमेशा रहना चाहिए, वो आपके आसपास में रहना चाहिए, because it gives you so much of positivity, so much of energy, है ना। ये पांचवा नंबर पॉइंट था। छठा नंबर पॉइंट बोलूँ, इसमें तो रुपये लगते हैं, बट वो इम्पोर्टेंट भी है ये पॉइंट कि घूमो, visit as many places as possible, meet as many people as possible. आप देखो इंडिया में इतने स्टेट्स हैं, इतने लोग हैं, और आप हर बजट में घूम सकते हैं। हाँ, कुछ लोगों के पास लो बजट होता है तो लोकल ट्रेन में भी घूमता है, कुछ लोगों के बाद में अच्छा खासा बजट होता है तो वो फ्लाइट में घूमते हैं। बट घूमना बहुत ज़रूरी है। The more we travel, the more we get exposed. Exposure बहुत इंपॉर्टेंट है। आज मैंने एमबीए किया आई I am Indore से, मैं दो साल वहाँ रहा, मेरे 120 के तकरीबन दोस्त थे वहाँ पे, और हर अलग अलग कंट्री से, अलग अलग शहर से आए थे, और इतना ज़बरदस्त लर्निंग हुआ उन सब के साथ। तो अगर आप घूमेंगे नहीं, अगर आप ओपन नहीं रहेंगे बाहर जाने के या एक्सपोजर लेने के लिए, तो फिर आप कैसे तरक्की करेंगे। एक मैं आपको हैक देता हूँ उसमें, इवेंट्स आइडेंटिफाई करो जो आपके डोमेन का हो। जैसे स्टॉक मार्केट का कोई इवेंट कहीं कोई करा रहा है, चले जाओ उसमें, या कोई कोई भी तरह का स्किल गेन करवाने के लिए कोई भी इवेंट करवा रहा है, चले जाओ। बिकॉज इवेंट में क्या दो फायदे होते हैं, एक तो नॉलेज मिल जाती है, because concentrated knowledge, focus knowledge आपको और कहाँ मिलेगी, और दूसरा वहाँ लोग मिल जाते हैं, पीयर ग्रुप, जिनके साथ आप नंबर शेयर करके नेटवर्क कर सकते हैं, अपना एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो छठा नंबर पॉइंट है travel. Travel as much as possible. और जब ये travel करने की एक बार आदत आती है ना, एक मज़ा आने लग जाता है, then you keep on building new friends and you enjoy life to the fullest. Because दुनिया इतनी ज़बरदस्त है, अगर हम travel नहीं करेंगे तो हमको कैसे रियलाइज़ होगा कि क्या क्या है इस दुनिया में जिसको हम अभी तक देख ही नहीं पाए। सातवां नंबर बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, वो है family. family को बहुत इंपॉर्टेंस देना ज़रूरी है। हम आजकल ना मूव आउट कर रहे हैं, थोड़ा हम लिबरल हो रहे हैं, तो friends को हम वेटेज दे रहे हैं। friends बहुत ज़रूरी है, friends का अपना रेलेवेंस है family. इनफैक्ट मैं इसके बाद वाला पॉइंट आपको friends के बारे में बताऊंगा कि कैसे आपको फ्रेंडशिप करना चाहिए, किस तरह के दोस्तों के साथ आपको रहना चाहिए। family सबसे इंपॉर्टेंट है आपके जीवन में, क्योंकि आपके कोई भी तरह का तकलीफ आराम आएगा ना, वहाँ पर family ही खड़ी रहेगी लास्ट में, करेक्ट। और family में आपके लिमिटेड family, इमीडिएट family होती है, एक्सटेंडेड family होती है, ओवरली एक्सटेंडेड family होती है। अब आपका कंफर्ट है कि आप कितने रिलेशनशिप्स मेंटेन कर सकते हैं। आप मेरे पापा या मेरे दादाजी देखोगे कितना मेंटेन करते थे यार, कहाँ से कितने दूर से लोग होंगे, उनसे कोई शहर जाएंगे तो उनसे मिलेंगे। हम लोग नहीं कर पाते हैं, बहुत ही गलत फील होता है, बट जितना कर पाएँ उतना करें। वेटेज दीजिए family को, अपने लाइफ में उसका वेटेज बढ़ाइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Don't get into this trap of the western world where बच्चे अलग रह रहे हैं और पेरेंट्स अलग रह रहे हैं, उसमें क्या मज़ा है, कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद वाला पॉइंट friends. एक कहावत है ना कि you are average of five people around you. अगर आप पांच गरीबों के आसपास है तो आप छठे गरीब हैं। अगर आप पांच इंटेलिजेंट या प्रोफेशनल्स के आसपास है तो आप प्रोफेशनल बनेंगे। पांच एंटरप्रेन्योर्स के आसपास होंगे तो आप एंटरप्रेन्योर बनेंगे। तो you are average of five people, you are the sixth person who is going to be the average of five people. Now you have to decide कि मुझे किस पांच लोगों के आसपास रहना है, बिकॉज संगत जो है बेटा, संगत बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छी संगत नहीं रहने से आप ग्रो नहीं कर पाएंगे, बिकॉज कोशिश भी अगर आप ग्रो करने के लिए करोगे तो वो लोग आपको नीचे टानेंगे। तो प्लीज़ बी वेरी माइंडफुल। दोस्तों की बात आ रही है अगर, तो ये आठवां नंबर, आई थिंक आठवां नौवां पॉइंट है, जो भी नंबर पॉइंट है, दोस्त जो है ना वो आपको कैटेगराइज करना पड़ेगा, बिकॉज दोस्त has become very fluid term now, thanks to Facebook friends इतने क्लोजली हम यूज़ करने लग गए हैं। तो let us divide this friends into multiple categories. तो एक होते, मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था इस पर, फिर रिपीट कर रहा हूँ, टू ए एम friends, ठीक है, मतलब रात को दो बजे भी आप कॉल करेंगे तो वो उठाएगा, है ना। फिर होते हैं the ten A M ten P M friends, मतलब दस बजे के बाद आप कॉल नहीं कर सकते। फिर आठ पी एम friends, मतलब आठ बजे के बाद आप कॉल नहीं कर सकते हैं। Obviously two A M friends limited होते हैं, स्पेशली जो स्कूल में जो फ्रेंडशिप होती है ना, स्कूल में या इनिशियल आपकी लाइफ के अंदर में जो फ्रेंडशिप होती है वो सबसे सबसे इंपॉर्टेंट फ्रेंडशिप है।
तो उसको नर्चर करना बहुत ज़रूरी है। उनसे ईगो इशू ज़्यादा मत करो, उनको समय दो, उनको probably once in a while, maybe once in a month call करो, फिगर आउट क्या हो रहा है उनकी लाइफ में, ताकि आप उनके लाइफ के साथ उतना ही जुड़े हैं जितना वो शायद अपने आप से जुड़े हैं, है ना। फिर उसके बाद ऑब्वियसली वो टेन पी एम friends के अपने स्ट्रैटेजीज हैं, बट इतना स्ट्रैटेजाइज नहीं करना, बट हाँ माइंडफुल रहना है कि कौन टू ए एम friends है और कौन आ, आपको शायद उतना उतना क्लोज नहीं समझता है जितना आप शायद उसको क्लोज समझते हैं। और पता है बच्चों, finance या फाइनेंशियल एजुकेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज स्किल हमको हर तरह का गेन करना चाहिए। हम हमेशा करियर के बारे में सोचते हैं तो पहले ये फलाना कोर्स कर लें, ऐसे कर लें, वैसे कर लें, ये हम सोचते हैं, बट हम finance के बारे में कम सोचते हैं जनरली एज अ कंट्री। तो जल्दी से एडुकेट हो हो finance के लिए, आ, क्या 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 क्वालिफिकेशंस चाहिए आपको finance में अगर आपको करियर बनाना है उसमें, नहीं तो नॉलेज, बेसिक नॉलेज जैसे पैसा क्या होता है, पैसा को ट्रेड कैसे करते हैं, वैल्यू कैसे होते हैं चीज़ों की। सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि आप कि आप वैल्यू सामान का बता सकते हैं देख के कि ये इस प्राइस का होगा मोटा मोटी। वो जब तक आपको बेसिक कॉमर्स का अंडरस्टैंडिंग नहीं है, बेसिक finance का नेक नहीं है ना, आप इस चीज़ को समझ नहीं पाएंगे। तो प्लीज़ बेसिक finance का एजुकेशन ज़रूरी है। और अब मेरे तो आप आ, आ, मेरे बच्चे हैं तो ऑब्वियसली finance तो आपको समझ में आती होगी, बट आपको भी सीखना पड़ेगा अपने लेवल पे। हाँ, और लास्ट में एक पॉइंट बोलना चाहता हूँ, वो है रोटी। रोटी का चिंता करना ज़रूरी है। रोटी वो वाली रोटी नहीं जो आप खाते हैं, रोटी मतलब रिटर्न ऑन टाइम इन्वेस्टेड। देखिए, जो आदमी अपना समय को वैल्यू नहीं देगा ना, उसको सोसाइटी वैल्यू नहीं करती है। हमेशा याद रखना है इस बात को। तो अगर आप अपना आवरली रेट, जो मेरा हर घंटे का क्या वैल्यू है और मुझे उतना वैल्यू निकालना है, अगर आप उस जोन में जितनी जल्दी पहुंच नहीं पहुंचेंगे उतना पीछे होते जाएंगे, राइट। और जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे आप अपने रोटी को और वैल्यू देंगे। तो आज मैं 45 का हुआ हूँ तो मैं अलग तरीके से वैल्यू दे रहा हूँ। अगर आप 25 के हो तो आप अलग तरीके से वैल्यू दोगे। एक पॉइंट पे ऐसा आएगा कि आप शायद उसको पैसे से मूल्यांकन नहीं करेंगे। आप बोलेंगे अगर मुझे वो एक घंटे का वैल्यू इन टर्म्स ऑफ मेरी आध्यात्मिक अपलिफ्टमेंट या मेरी स्पिरिचुअल सोच वहाँ पर लेके जाती है तो मैं उसको ज़्यादा वैल्यू दूंगा वर्सेस जो पैसा मैं कमाऊंगा। तो every age will have a different definition of roti. So इस अपने लाइफ को पाँच पाँच साल में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। जैसे बीस से पच्चीस की मेरी रोटी क्या है, मेरे एक्सपेक्टेशन क्या है, आवरली बेसिस पे मैं क्या करूँ, क्या मैं पढ़ाई जस्टिफाई कर रहा हूँ, क्या मैं इनिशियल करियर बिल्डिंग स्टेज को जस्टिफाई कर रहा हूँ। पच्चीस से तीस अलग, तीस से पैंतीस अलग, ऐसे पाँच पाँच साल में अपने लाइफ को बकेटिंग करोगे ना तो प्लानिंग बहुत अच्छे से हो जाएगी। मैं करता हूँ ऐसा, इसलिए तो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि आने वाले पाँच साल में मुझे क्या क्या करना है। मैं एक एक्सेल शीट बना रहा हूँ, उस एक्सेल शीट में मैं अपने अपने कार्यकाल को कैटेगराइज कर रहा हूँ कि मेरे बिजनेस, डिफरेंट बिजनेसेस है, उनमें मैं क्या क्या करना चाहता हूँ आने वाले पाँच साल में। मैं विजन डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ, मैं अपने स्पिरिचुअल जर्नी का विजन डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ, मैं अपने फैमिली रिलेशनशिप्स के विजन डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ, ताकि आने वाले पाँच साल का मेरा एक चार्टर डॉक्यूमेंट बन जाए और मैं उसको रिविजिट करता रहूँ कि क्या मैं वो कर पा रहा हूँ जो मैं करना चाहता हूँ। मैंने चालीस का मैं हुआ तब बनाया था, पैंतीस का हुआ तब बनाया था। तो आप भी ये जर्नी चालू कर सकते हैं, इससे बहुत फ़ायदा होगा। एक डिसिप्लिन, एक स्ट्रक्चर वे में अपने जीवन को आप व्यक्त कर पाएंगे। ऑलराइट बच्चों, सही है कि नहीं? तो ये सब कुछ पॉइंटर्स थे, मुझे लगा आपके लिए रिकॉर्ड करके रखता हूँ ताकि आप कभी मौका मिलेगा जब बड़े हो जाएंगे तो आप बच्चे जो शायद आप नहीं देखेंगे वीडियो, बट जब बड़े हो जाओगे तब आप देखोगे और तब आप शायद इसका फ़ायदा भी उठाओगे। और मैं ऑफलाइन भी बात तो करूँगा ही। और आप लोग सब जिनके बच्चे अब मोटा मोटी टीनेजर्स हैं, उनको अगर आप सही रास्ता दिखाना चाहते हैं तो ये वीडियो में कुछ कुछ बातें काम आ सकती हैं, उनको दिखाइए वीडियो। और बाकी थैंक यू सो मच, आप लोगों ने, कई लोगों ने मुझे विश किया मेरे बर्थडे पे, थैंक यू सो मच। मेरा आने वाला पाँच साल का क्लैरिटी है कि बहुत वैल्यू ऐड कर रहा है। अभी अलग रास्ता एक मैंने पकड़ा अपने लिए, which is more spiritually inclined, which is more humanly inclined. Business तो करेंगे, वो तो ज़रूरी है, बिकॉज बिजनेस बिना ऑब्वियसली आपके पास में ग्रोथ नहीं रहता है, जो आपको मेंटल ग्रोथ भी देता है और फाइनेंशियल ग्रोथ भी देता है। But definitely adding more value in society and creating a fantastic framework for happiness, that is what I am looking at. और uh, मैं कोशिश करूँगा आपको उसी तरीके से, अपने तरीके से गाइड करता रहूँ। थैंक यू दोस्तों, please take care of yourself and जय हिंद।